है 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 हेलो फ्रेंट्स जैहिंद स्वागात आपका हमारे इस डिफेंस इस्टेडी चैनल में दोस्तों मेरा नम अंकित कुमार रहा है और आज की वीडियो में बात करेंगे ब्यास भरती के बारे में तो इस ब्यास भरती जो आई है उनका एटू जैट आपको देंगे कैसे आ आए हैं तो चैनल को किजेगा सब्सक्राइब बेल ऐकन बटन को जरू दबा लिजेगा क्योंकि नोटिफिक्स आपको जल्दी मिल जाएगे और लाइक का बटन होगा हंडिट प्रस का टार्गेट है आप जल्दी पूरा कर दीजेगा तो चलिए वीडियो को सुरू करते है पहले आपको बताते हैं बॉर्डर सिक्यूरिटी फोर्स भरती 2019 ठीक है तो कौलिफिकेशन आपको टैंथ फास मांग गया और डिप्लोमा अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो जरूर अटेच किजेगा पोस्ट नेम है कॉंस्टेवल कॉंस्टेवल में है कोवलर टेलर क इत्याद है यहाँ पर जॉब मिलेगे और सेलरी की बात करें तो पेश्केल जो आपको मिलेगा वह 21,700 से स्टार्टिंग है और 79,100 तक आपका जाएगा और वैकंसी के बात करें तो यहाँ पर टोटल वैकंसी 1763 वैकंसी जो की बहुत बड़ी वैकंसी आपके पास है जॉब लोकेशन की बात करें तो यह इंडिया की जॉब की बात कर रहे हैं और लाश्ट जो अप्लाइ करने के वह 23 2019 है तो जल्दी से अप्लाइ किजेगा और एज लिमिट की बात करें तो 18-23 आपका होना चाहिए 1 अगस्त 2019 रिलेक्सेशन फूर कंडिडेट आपको छूड भी मिल सकती है अगर आप से आते हैं तो अगर आपके पास 18-23 एर ओल्ड है तो आप जरूर अप्लाइ किजेए और सेलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो रीटेन एक्जाम आपका पहले लिया जाएगा उसके बाद फिजिकल उसके बाद इंटर्व्यू आपका होगा ठीक है इसका मोड क्या होगा ओफ-लाइन या ओफ-लाइन ओफ-लाइन अफ-लाइन और इसका जो जो लिंक दिया है वहाँ से आप website पे जाएए वहां पर आपको सारी जानकाड़ें मिल जाएगी ठीक है तो चलिए नोटिफिकेशन भी पढ़के आपको बता देते हैं अगर आप हमारे चै सेयर भी किजेगा तो चलिए हम चलते हैं नोटिफिकेशन की ओर तो देख सकते हैं इसका जो लिंक है वो डिक्सिप्स में लिंक दे दिया है ठीक है आप कोहां से डाउनलोड करके भी पड़ सकते हैं तो यहां पर जो है वह मिल रहा है आपको देखें गौर्मेंट ऑफ इंड करी आपको मिल जाएगी और तरह तरह के आपको जान करें मिल जाएगे देखें एज लिमिट जो है यहां पर बिट्विन 23 से होना चाहिए और अगर आपके पास कोई फादर या मदर कुछ कोई भी डिफेंस में जौब कर रहे हैं ठीक है तो उनको भी छूट मिलेगा तो औ और नेक्स देखें एग्जुकेशन क्यालिफिकेशन आपको जो टैंथ पास होना चाहिए और अगर आपके पास कोई भी एक्स्प्रियेंस है डिपलोमा के साथ तो आप जरूर फॉर्म को फिल अप कि जेगा और इस फॉर्म को डाउनलोड करके आपको फॉर्म को अप्लाय करना होगा ठीक है जहां पर तो यहां पर आपके पास 0 ूप्याया कुछ नहीं होगा ठीक है थो यहां पर इस फॉर्म को अप्लाए करना हैं अप जाहे बीस वारट आते पास वीडियू को साथ